Hello friends, welcome to my YouTube channel study board plus with Prashant. Friends, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं what are proximity sensors and type. इस वीडियो में फ्रेंड हम जानेंगे Proximity Sensors किस तरह से काम करता है, उसके internal working, principle and operation के बारे में। साथ ही हम देखेंगे कितने टाइप्स के Proximity Sensors होते हैं। फ्रेंड, जैसे कि आप जानते हो, मैं जो भी वीडियो अपलोड करता हूं उसके ऊपर एक प्लेलिस्ट जनरेट करता हूं। ऐसे ही हम Proximity Sensors के ऊपर भी एक प्लेलिस्ट जनरेट करेंगे जिसमें आज की वीडियो में हम जानेंगे proximity sensors working and types, और आगे उस प्लेलिस्ट में मैं कवर करूंगा कि टाइप्स में किस तरह से हम करेक्टराइज करेंगे एनओएनसी सेंसर्स या फिर पीएनपी, एनपीएन Proximity Sensors या फिर टू वायर सेंसर्स या फिर थ्री वायर सेंसर्स। जैसे कि टू वायर सेंसर है, आगे हम देखेंगे फिर थ्री वायर सेंसर्स कैसे काम करते हैं, या फिर ये एनपीएन और पीएनपी, ये आप देख पा रहे हैं एनपीएन पीएनपीएन कैसे काम करते हैं, ये आगे हम प्लेलिस्ट में जानेंगे। और हम देखेंगे फ्रेंड इन सेंसर्स को हम पीएलसी से कैसे कनेक्ट करते हैं। तो चलिए फ्रेंड, टाइम वेस्ट ना करते हुए सबसे पहले हम आज की वीडियो पे फोकस करते हैं what are proximity sensors. Video start करने से पहले सबसे पहले हमारे दिमाग में आता है फ्रेंड्स, प्रॉक्सिमिटी का मतलब क्या होता है। प्रॉक्सिमिटी का मतलब होता है फ्रेंड नियरर, मतलब कितनी पास, कोई ऑब्जेक्ट किसी ऑब्जेक्ट के कितनी पास है। इसका मतलब फ्रेंड अगर हम यहीं से डेफिनेशन बनाएं, प्रॉक्सिमिटी के साथ अगर सेंसर को जोड़ें, मतलब वो सेंसर्स जो किसी अदर ऑब्जेक्ट को डिटेक्ट करते हैं विदाउट एनी फिजिकल कॉन्टैक्ट, वो होते हैं Proximity Sensors. मतलब फ्रेंड कोई फिजिकल कॉन्टैक्ट नहीं है, तो इसका प्रिंसिपल क्या होगा डिटेक्शन का। जो प्रिंसिपल होता है फ्रेंड वो मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले electromagnetic induction, E L E C T R electromagnetic induction. Electromagnetic induction पे वर्क करते हैं फ्रेंड Proximity Sensors. अब समझते हैं ब्लॉक डायग्राम के थ्रू इसकी वर्किंग। फ्रेंड ब्लॉक डायग्राम में आप देख पा रहे हो, बहुत इजीली आप देख रहे हो, छोटा सा ब्लॉक डायग्राम है जिसमें हमने चार पार्ट्स में इसको डिवाइड किया है। सबसे पहला जो पार्ट है इसमें आप इलेक्ट्रिकल कॉइल देख रहे हो, ये ब्लैक कलर की। उसके बाद फ्रेंड सेकंड पार्ट में ऑसिलेटर और वोल्टेज रेगुलेटर कनेक्टेड है। थर्ड पार्ट में आप एक सच में ट्रिगर देख पा रहे हो, ट्रिगर ऑब्जेक्ट या फिर ट्रिगर सर्किट कह सकते हैं हम इसे। और लास्ट में आउटपुट जो फॉलो करेगा हमारे लोड को। अब फ्रेंड क्या होगा, जैसे ही हम इस प्रॉक्सिमिटी सेंसर को वर्किंग समझाने के लिए मैंने जो सेंसर लिया है फ्रेंड, ये इंडक्टिव टाइप हम मान के चल रहे हैं, मतलब ये जो प्रॉक्सिमिटी सेंसर है ये इंडक्टिव प्रॉक्सिमिटी सेंसर है। अब जैसे ही हम इसको पावर सप्लाई प्रोवाइड करेंगे तो क्या होगा फ्रेंड, पावर सप्लाई प्रोवाइड करने से हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट होंगी। ये मैं ड्रॉ कर रहा हूं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड, दोनों ही साइड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट होने लगेंगी friend due to electric coil.
ये हमारी फ्रेंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो गई। अब क्या होगा फ्रेंड, अब हम इसकी फिनोमेना को समझेंगे। जैसे ही ये जो एक डायग्राम भी आप देखिए, ये देखिए फ्रेंड, ये प्रॉक्सिमिटी सेंसर है। अब जब भी कोई ऑब्जेक्ट, अब वो इंडक्टिव की बात हो रही है फ्रेंड, इंडक्टिव वो मेटल को ही डिटेक्ट करते हैं, तो जब भी कोई मेटेलिक ऑब्जेक्ट टारगेट इसकी फील्ड के पास आएगा, मतलब इस फील्ड को डिस्टर्ब करेगा, तब क्या होगा, मान लीजिए मेटल का ऑब्जेक्ट है फ्रेंड, ये इसकी फील्ड को डिस्टर्ब कर रहा है, तो मतलब जब भी फ्रेंड टारगेट आएगा उसकी फील्ड के अंदर, एडी करंट जनरेट होगा, किसके अंदर, वो एडी करंट सर्कुलेट करेगा इस टारगेट के अंदर। इस कारण क्या होगा फ्रेंड, जो आपका सेंसर है उसके ऊपर एक लोड जनरेट होगा, और वो क्या करेगा फ्रेंड, जो आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड है इसके एम्पलीट्यूड को डिक्रीज करेगा, बिकॉज इसके अंदर एडी करंट इंड्यूस हो चुका है, वो हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड के एम्पलीट्यूड को डिक्रीज करने लगेगा। अब क्या होगा फ्रेंड, जैसे ही हमारा जो टारगेट है इसको हम ऑब्जेक्ट के पास ले जाएंगे तो क्या होगा फ्रेंड, एडी करंट इंक्रीज होने लगेगा। मतलब समझ लो क्या कह रहा हूं मैं, ये हमारा टारगेट है, मैं इसको फील्ड के पास ले जा रहा हूं, तो जो एडी करंट सर्कुलेशन है वो हमारा एडी करंट इंक्रीज होने लगेगा। इससे क्या होगा, जो हमारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड एम्पलीट्यूड है, वो डिक्रीज हो जाएगा। और जैसे इसको पास ले जाऊंगा, जो लोड होगा फ्रेंड सेंसर के ऊपर वो भी इंक्रीज होने लगेगा और हमारा आउटपुट जनरेट हो जाएगा। जैसे ही मैं इसको दूर ले जाऊंगा फ्रेंड फील्ड से, मान लीजिए मैं इससे दूर हटा दिया, तो दोबारा से टारगेट उसकी फील्ड से दूर हो गया है, एडी करंट सर्कुलेट नहीं होगा इसके अंदर, लोड हमारा जीरो हो जाएगा और आउटपुट रिमूव हो जाएगा सेंसर से। इस तरह से फ्रेंड ये काम करता है। बेसिकली मैं सिंपल से बताऊं, जैसे ही आप इस फील्ड को डिस्टर्ब करोगे किसी मेटेलिक ऑब्जेक्ट से, उस मेटेलिक ऑब्जेक्ट के अंदर एडी करंट इंड्यूस हो जाएगा, जो क्या करेगा, एक लोड जनरेट कर देगा सेंसर के ऊपर और हमारा आउटपुट प्रोवाइड करेगा। अब एक चीज और देख पा रहे हो फ्रेंड, ये तो हो गया सारा वर्किंग, लेकिन इसमें श्मिट ट्रिगर का क्या काम है। जो ये ट्रिगर लगा हुआ है ये मॉनिटर करता है ऑसिलेटर के एम्पलीट्यूड को। इसको समझाने के लिए मैं एक वेवफॉर्म के थ्रू आपको बताऊंगा फ्रेंड किस तरह से काम करेगा। मान के चलिए ये हम किसके लिए बता रहे हैं, वेवफॉर्म को श्मिट ट्रिगर के लिए और आपको इसकी वर्किंग प्रिंसिपल के लिए। यहां पे आपका कोई लोड है, मतलब इसके अंदर क्या है आपका टारगेट, जीईटी टारगेट प्रेजेंट है, टारगेट समझ रहे हो फ्रेंड, ये टारगेट आपके फील्ड के अंदर प्रेजेंट है और यहाँ पे आपका टारगेट एब्सेंट है, इस एरिया में भी आपका टारगेट एब्सेंट है। अब हमने लगाया हुआ है श्मिट ट्रिगर, तो ये क्या कर रहा है, मॉनिटर करेगा ऑसिलेटर के वेवफॉर्म को। तो जब जब टारगेट प्रेजेंट होगा फ्रेंड, उस कंडीशन में आपकी जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड्स हैं वो बिल्कुल जीरो हो जाएंगी, जब उसकी बिल्कुल सेंसिंग रेंज पे आ जाएगा। जैसे जैसे हम इसको दूर करते जाएंगे टारगेट को, थोड़ा थोड़ा हमारी ऑसिलेटर एम्पलीट्यूड जनरेट होने लगेगा। और जब बिल्कुल उसके रेंज से बाहर हो जाएगा, जैसे कि ये बाहर हो गया, तो हमारा हाईएस्ट पीक हमें एम्पलीट्यूड की जनरेट हो जाएंगी। सिमिलरली इस, इस डायरेक्शन में फ्रेंड ये ऐसी होगा, मतलब जैसे ही हम सेंसर को पास लाएंगे, श्मिट ट्रिगर क्या कर देगा, उसकी वेवफॉर्म्स को रिड्यूस कर देगा, मतलब एक तरह से ऑन एंड ऑफ करने के काम आएगा। जैसे ही हम दूर ले जाएंगे उसका एम्पलीट्यूड हमारे पास जनरेट हो जाएगा। इस तरह से ही वर्क करता है Proximity Sensors. अब इसी में हम बताएंगे फ्रेंड कितने टाइप्स के होते हैं Proximity Sensors. तो टाइप्स मैंने फ्रेंड लिख दिए हैं इसके टाइप्स। Inductive Sensors होते हैं, कैपेसिटिव सेंसर्स होते हैं, फोटोइलेक्ट्रिक सेंसर्स होते हैं, प्रॉक्सिमिटी मैग्नेटिक सेंसर्स होते हैं। ये बेसिकली चार टाइप्स हैं, और भी टाइप्स होते हैं फ्रेंड, बेसिक टाइप्स मैंने आपके सामने लिख दिए हैं। अब Inductive Sensors की वर्किंग तो मैंने पूरी explain कर दी है किस तरह से काम करता है। Inductive Sensors मैग्नेटिक ऑब्जेक्ट को ही सेंस करते हैं। अब मैं बात करूँ और कैपेसिटिव सेंसर्स की फ्रेंड, ये magnetic, not magnetic, metallic, metallic हो सकते हैं, नॉन मेटेलिक भी हो सकते हैं। नॉन मेटेलिक मतलब कि ये वुड को, ऑयल, वाटर, प्लास्टिक, इन चीज़ों को भी सेंस कर सकते हैं। वो अपने हमारे एप्लीकेशन के ऊपर डिपेंड करेगा। इंडक्टिव किसको सेंस करेंगे, मैंने मैग्नेटिक बोल दिया था, मैग्नेटिक नहीं है फ्रेंड, वो मेटेलिक ऑब्जेक्ट को। Capacitive metallic as well as non metallic. Photo electric sensors क्या होते हैं फ्रेंड, ये इन सेंसर्स के अंदर एक रिसीवर होता है, एक ट्रांसमीटर होता है। मतलब ये कैसे काम करते हैं, लाइट सेंसिटिव एलिमेंट की तरह काम करेंगे, मतलब एक लाइट रे ये सेंड करेंगे और उसी को डिटेक्ट करेंगे। उसके बीच में अगर कोई ऑब्जेक्ट आता है तो ये अपना आउटपुट जनरेट करेंगे। ऐसे जो मैग्नेटिक सेंसर्स होते हैं ये केवल मैग्नेटिक फील्ड को ही डिटेक्ट करते हैं, इसके अलावा किसी चीज़ को डिटेक्ट नहीं करते हैं। इनके ऊपर मैं फ्रेंड एक डिफरेंट वीडियो बना दूंगा कैरेक्टराइज करने के लिए। अभी बेसिक मैंने आपको बस इसकी वर्किंग समझा दी है और कितने टाइप्स के हमारे Proximity Sensors होते हैं। एक चीज़ ध्यान रखना फ्रेंड, इंपॉर्टेंट क्या होगा, ये जो सभी टाइप्स हैं फिर हम इन सबको सब डिवाइड करेंगे एसी, डीसी में, slash N O N C proximity sensors, slash P N P inductive sensors, या फिर पीएनपी कैपेसिटिव सेंसर्स, या फिर पीएनपी फोटोइलेक्ट्रिक सेंसर्स, या फिर इन सभी में एनपीएन भी आ जाएगा। फिर two wire, three wire, four wire, Sensors. तो ये जो है इनकी मेटेलिक को सेंस करना, नॉन मेटेलिक को सेंस करना, ये इनके एप्लीकेशंस हैं। लेकिन हमें कहाँ फोकस करना है, ये एसी, डीसी या फिर एनओएनसी कैसे पता करेंगे, या फिर पीएनपी और एनपीएन कैसे पता करेंगे, इनके एप्लीकेशंस क्या होंगे। इनके लिए फ्रेंड मैं एक अगली वीडियो में बात करेंगे जिसमें हम जानेंगे, अगेन टाइप्स देखेंगे ऑन द बेसिस ऑफ ये कंडीशन जो मैंने लिखी हुई है। तब तक के लिए फ्रेंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए फ्रेंड, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। और फ्रेंड कोई भी आपका डाउट बचता है Proximity Sensors के लिए इस वीडियो से रिगार्डिंग, तो कमेंट सेक्शन आप मुझे बताइए, मैं आपको डाउट करने की पूरी कोशिश करूंगा। फ्रेंड वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए and please don't forget to subscribe my channel. Thank you.